नमस्कार, मैं भाषा और आप देख रहे हैं पड़ताल दुनिया भर की। दुनिया की हलचल पर पैनी नजर, पड़ताल दुनिया भर की। देखिए, जुड़िए ताकि मिले सही नजरिया जानने और खोजने का, समझने का कि क्या चल रहा है आसपास और सात समंदर पार। आखिर हम हैं ग्लोबल सिटीजन। आज हम आपको ले चलेंगे दुनिया के उस हिस्से की ओर जहां ड्रोन से किए गए हमले में दो भारतीय नागरिक और एक पाकिस्तानी नागरिक को जान गंवानी पड़ी। संयुक्त अरब अमीरात UAE के अबु धाबी में तीन पेट्रोलियम टैंकर के ऊपर किए गए यमन देश के हूती विद्रोहियों द्वारा ड्रोन हमले में तीन लोगों की जान गई। मामला सिर्फ इन तीन लोगों की जान का नहीं या ड्रोन हमले का नहीं है। हालांकि निशाने पर भारत या पाक के नागरिक नहीं थे और ऐसा दावा खुद हूती विद्रोही के नेता ने कहा और बहुत स्पष्ट शब्दों में कहा कि वह संयुक्त अरब अमीरात को एक संदेश देना चाहते हैं, एक मैसेज देना चाहते हैं कि वह यमन के खिलाफ अपनी हमलावर नीतियों को रोके। जिस तरह से यमन को UAE हो, सऊदी अरब हो, उसने निशाने पर ले रखा है, उसमें वह चाहते हैं कि तुरंत रोक लगे। इसके पीछे जो कूटनीति है वह बहुत अलग ढंग की है। जहां तक यमन की बात है, यह एक ऐसा देश है जैसा आपको नक्शे पे दिखाई दे रहा है जो बहुत ही अहम है कूटनीति स्ट्रैटेजी के लिहाज से। सऊदी अरब से इसकी करीब 1300 किलोमीटर की सीमा मिलती है और एशिया और अफ्रीका महाद्वीप को जोड़ने वाले Red Sea, Gulf of Aden के मुहाने पर है। और उससे भी अहम बात जिसने इसे लगातार पश्चिमी देशों के निशाने पर रखा हुआ है वह यह कि यह बाब अल मंडब की खाड़ी से जुड़ा हुआ है। यहां से करीब करोड़ों रुपए का कारोबार होता है। यह 30 किलोमीटर चौड़ी खाई दो महाद्वीपों को, एशिया और अफ्रीका को जोड़ती है और लंबे समय से यमन में अस्थिरता फैलाने का आरोप यमन के नागरिक, यमन के लोग लगाते रहे हैं सऊदी अरब पर और संयुक्त अरब अमीरात पर, जिसने रेड सी के दोनों तरफ के जो बंदरगाह हैं उन्हें तकरीबन अपने कब्जे में ले लिया है। यमन के जो ऐतिहासिक पुराने बंदरगाह हैं उनको लेकर लड़ाई बहुत तगड़ी और तीखी है। इसके पीछे की कहानी और इसके आगे का असर, क्योंकि ड्रोन हमला जिस तरह से हूती विद्रोहियों ने किया और सीधे संयुक्त अरब अमीरात को चेतावनी दी, उसका क्या नतीजा होगा, किस तरह से वहां पे रिएक्शन होगा, यह आने वाले दिनों में पता चलेगा। लेकिन एक बात बहुत साफ है कि यह इलाका दोबारा बहुत सरगर्म हो गया है। इस पे हमने बात की prabir purkayastha से। प्रबीर, सबसे पहले आप हमें ये बताइए कि जिस तरह से यमन में saudi arabia, UAE, इन सब में जो तनाव चल रहा है, जिसकी परिणति इस तौर पे हुई कि ड्रोन हमला हुआ जिसमें दो भारतीय मारे गए, एक पाकिस्तानी नागरिक मारे गए, ये जो सारा विवाद है पिछले सात साल से जो संघर्ष में यमन चल रहा है, आज जिस तरह से तनाव बढ़ा है, जिस तरह से हमला हुआ है, इसका अर्थ क्या है और कैसे हम देखें आने वाले दिनों को?
यमन में जो लड़ाई चल रही है 2015 से हम बात कर रहे हैं, जब हादी को हटाया गया था, अंसरुल्लाह हुतीस जो है वो आके कब्जा किए साना पे, और उसके बाद saudi arabia ने इसमें अपना सेनाएं भेजना शुरू की। वही इसको हम जंग का बात, इस इस दौर का जंग की बात कर रहे हैं, नहीं तो पहले सिविल वॉर का नौबत काफ़ी पहले से यहाँ रही है। तो saudi arabia प्रवेश प्रवेश जब किया था, उसके साथ यूनाइटेड अरब एमिरेट्स भी उसका साथी था। दोनों मिलके अंसरुल्लाह को हटा के वहाँ पर सोचा था कि बड़ा आसानी से वो हादी को फिर वापस ले आएंगे, क्योंकि saudi arabia, United Arab Emirates दोनों के पास मिलिट्री ताकत है। उन्होंने और आठ देशों को भी वहाँ जमा किया था, जिसमें सूडान के सेनाएं भी हाजिर थे। तो ये सब करके उनको लगा था मामूली चीज है। सात साल चल रही है जंग, इस पे बहुत सारे लोग मारे गए हैं और यमन को एकदम ध्वस्त कर दिया गया है, और जिसका मूल कारण यहाँ पर saudi arabia यमन रहा है।
2021 तक तीन लाख पचास हजार यमन नागरिक मारे गए, जिसमें से अधिकांश साठ फीसदी से अधिक भूख की वजह से, साफ पानी की कमी की वजह से या स्वास्थ्य सेवाओं की कमी की वजह से उनकी मौतें हुई हैं। तो ये जो पूरा युद्ध और गृह युद्ध में यमन है, उसने बहुत बड़े पैमाने पे तबाही भी इस मुल्क की की है।
ये गृह युद्ध इसको कहना गलत होगा, क्योंकि गृह युद्ध अगर होता तो पहले खत, बहुत पहले खत्म हो गया होता। और क्योंकि वो उस दिशा में जा रहा था जिससे सऊदी और यमन, जो यूनाइटेड अरब एमिरेट्स है, UAE है, उनको लगा कि यहाँ पर अगर हुतीज आ जाएंगे, कब्जा कर लेंगे, तो इसमें हमारे लिए दो खतरा है। एक तो saudi arabia के बगल में है हूती यमन का एक बहुत बड़ा हिस्सा नॉर्थ यमन जो है वो saudi arabia से लगवा हिस्सा है। तो उनको लगता था कि यहाँ पर हूतीज अगर कब्जा करेंगे तो हमारे लिए खतरा बन सकता है। और यूनाइटेड अरब एमिरेट सऊदीज दोनों की एक स्ट्रेटेजिक जो यमन की एक पोजीशन है उस पर लालच है, क्योंकि वहाँ पर आदेन बहुत बड़ा बंदरगाह है, वो बाब अल मंडेब की जो खाड़ी है उसको कंट्रोल करता है, वो रेड सी और सुएज कनाल के ऊपर भी उसका एक कंट्रोल रहता है। तो स्ट्रेटेजिक जो इम्पोर्टेंस यमन को यमन की रही है बहुत सालों से, बहुत सदियों से बल्कि, तो इसलिए इनका ये था कि इसको हमारे कब्जे में रखना चाहिए। और इसीलिए गृह गृह युद्ध से तो शुरू हुआ, पर ये परिणित हुआ है सऊदी ये और यूनाइटेड अरब एमिरेट्स की यमन पे कब्जा करने की, जो अंसरुल्लाह ने उनको, हूतीस ने उनको ये विफल कर दिया। और अब तक पहला दो तीन साल चार साल तो लड़ाई चली, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स का इस वक्त जो नज़र है यह है कि आदेन शहर बंदरगाह जो है उस पर कब्जा करे और आसपास रेड सी की जो पोर्ट्स है उसको कब्जा करे और उसके जरिए रेड सी पर हम कब्जा रखें ताकि सुएज कनाल तक हमारी एक इन्फ्लुएंस रहेगी। इसने ये दर्शा दिया कि अगर यूनाइटेड अरब एमिरेट्स फिर यमन में खेलना चाहेंगे तो खेलने के लिए हुतीस भी तैयार है। यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के अंदर वो ड्रोन स्ट्राइक करने की क्षमता रखते हैं। ये चेतावनी उन्होंने यूनाइटेड अरब एमिरेट्स को दे दिया। इसके बाद क्या करेगा यूनाइटेड अरब एमिरेट्स देखने की बात है, क्योंकि मरीब उन अगर सऊदीज और UAE दोनों के हाथ से बाहर चला जाता है तब लगता है उनके लिए एक खतरा यमन में पैदा होता है कि शायद नॉर्दर्न यमन पूरी तरह से ये हुतीस के हाथ में चला जाएगा, रेड सी पर भी कब्जा उनकी होगी और उसके साथ साथ सादर्न जो saudi arabia है जिसमें दो प्रदेश है जो यमन के थे, जिन्हों जिनको उन्होंने saudi arabia को दिया था करीब सत्तर अस्सी साल पहले, पर वो इस शर्त पे दिया था कि उनका लीज है, तीस साल की लीज मेरे ख्याल से थी, तो वो बहुत साल से इस पर विवाद है कि ये दो प्रदेश इनको यमन में को वापस करनी चाहिए।
वापस आने चाहिए। आखिरी सवाल इस संदर्भ में जो मैं आपसे जानना चाहूंगी कि जिस खाड़ी का आपने जिक्र किया, बाब अल मंदेब, जो बहुत अहम है, रेड सी से और गल्फ ऑफ एडन के बीच में पड़ती है, एशिया और अफ्रीका दो महाद्वीपों को जोड़ती है और इसमें बहुत तगड़ा बिजनेस का आवाजाही है। तकरीबन 30 किलोमीटर ये पूरा का पूरा जो स्ट्रेच है, ये कितना अहम भूमिका अदा कर रहा है? क्योंकि इस पर कब्जे के लिए जैसे आपने जिक्र किया कि बाकी जो बंदरगाह हैं उस पे सऊदी और UAE की पहले से ही गिरफ्त बहुत मजबूत है। ये इलाका ऐसा है जो अभी पूरी तरह से उसके कब्जे में नहीं, और यहाँ से बिजनेस की आवाजाही बहुत बड़े पैमाने पर अंतर्राष्ट्रीय कारोबार होता है यहाँ पर।
ये सुएज से लेकर बबल अल मंडब जो है, ये एक जिसपे जो कब्जा करेंगे वो एक हिसाब से मेडिटेरेनियन और आपका अरेबियन सी को जोड़ता है। तो ये जो है मेडिटेरेनियन और अरेबियन सी को जोड़ने की जो बात है, नक्शे में जो देख रहे हैं, सुएज कनाल एक छोटा सा हिस्सा है, पर इसके बाद उसका रेड सी और उसके बाद ये आपके बबल अल मंडेब, इसके बाद गल्फ ऑफ आदन आते हैं।
जैसा हम नक्शे में देख रहे हैं। जी जी। हम्म।
तो ये सब उसी सामुद्रिक क्या कहते हैं रास्ता है जहाजों के लिए। तो उस पर स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस बबल अल मंडेब की है कि बहुत वो चौड़ा नहीं है, नैरो है, इसीलिए उस पर कब्जा पाना आसान है, उसको बॉटलनेक कर सकते हैं। तो उसको बॉटलनेक कर दिया तो रेड सी का पूरा ट्रेड ही रुक जाएगा। तो इसीलिए इसका स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस है। और अगर हम जो याद करेंगे, हम हॉर्न ऑफ अफ्रीका की बात करते हैं, सूडान की, इथियोपिया की, सोमालिया की।
इथियोपिया की।
सोमालिया खास तौर से अगर देखें तो बबल अल मंडेब के उस पार है। तो ये इसीलिए इन सब की अहमियत है, मूलतः अहमियत है मेडिटेरेनियन और अरेबियन सी को जोड़ने का। तो इसके लिए आदन जो बंदरगाह है, बहुत पुरानी उसकी ये हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस रही है, और वो आज भी इसीलिए है कि स्ट्रेटेजिकली वो बबल अल मंडेब को कंट्रोल करता है। तो ये ये एक बहुत बड़ा प्ले में है। और इस वक्त मूलतः जो शक्तियां वहां पर क, उसको कंट्रोल कर रहे हैं, सादर्न अलायंस ट्रांजिशनल काउंसिल उसको कहते हैं मेरे ख्याल से, वो एक्चुअली यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के इन्फ्लुएंस में है, उसका पैसा, उनका जोर वहां पर है। तो यूनाइटेड अरब एमिरेट्स का खेल वहां पर है। और saudi arabia का खेल ये है कि अगर वो मारिब शहर पर कब्जा रख पाते हैं तो वो शायद दूसरे तरफ से ओमान के पास से पाइपलाइन लेके पूरा बेबल अल मंडेब का जो रेड सी का जो स्ट्रेच है या स्ट्रेट्स ऑफ हॉर्मुज से जहां उनके तेल जाता है, जो ईरान से खतरा है उनके है, तो वो उसके जगह पे वो पाइपलाइन से शायद यहाँ पर वो समुद्र तक ले आने की कोशिश करेगा। ये एक कल्पना saudi arabia के है कि मेरा तेल जाएगा कहाँ से, ये अभी तो जाता है स्ट्रेट्स ऑफ हॉर्मुज से, हम कहाँ से ले जाएंगे। तो इसीलिए उनका यमन पे उनका एक दृष्टि है कि यहाँ से पाइपलाइन कब्जा करके पाइपलाइन ले जाएं। पर सब एक हिसाब से ये तो कल्पना ही रह गया ना, क्योंकि मरीब शहर को अगर अपने कब्जे में रख नहीं पाएंगे तो ये तो बहुत दूर की बात है।
जी। जी। और ऐसा लगता है कि जिस तरह से हमला हुआ है UAE में, संयुक्त अरब अमीरात में, अबु धाबी में ड्रोन से, तो उससे इन्होंने ये भी बताया कि सब कुछ उन्हीं के हिसाब से नहीं चल पाएगा, ये भी जवाब देने की स्थिति में है। चलते हैं यूक्रेन की तरफ। दोबारा से हमने पिछले अपने कार्यक्रम में भी चर्चा की थी कि यूक्रेन को लेके जो तनाव बना हुआ है, जिस तरह से हमने देखा कि इस साल की शुरुआत में दो-दो अहम बैठकें हुई, दो या तीन बैठकें हो चुकी थीं, अब दोबारा बैठकों का दौर शुरू हुआ है। जिस तरह से अमेरिका, NATO एक तरफ है, रूस को घेरने के लिए दूसरी तरफ से ताकतें हैं, बैठक दोबारा शुरू हुई है। अब जिस तरह से दोबारा, क्योंकि दोनों बैठकें जो हुई उनका नतीजा कुछ नहीं निकला, उधर से वो लोग कह रहे थे कि रूस अपनी सेना पीछे ले जो उसने अपनी सरहदी में लगाई है यूक्रेन के पास, यूक्रेन रूस का स्टैंड है कि जब तक वो लोग मिसाइल और बाकी हस्तक्षेप नहीं करते वो पीछे नहीं जाएंगे। अभी की स्थिति, जिस तरह का तनाव दोबारा बना है, आप कैसे देखते हैं ये जो बैठकें, दो बैठकें और अहम हो रही हैं?
देखिए, साफ बात तो ये है कि रूस ने ये कहा है कि नेटो का एक्सपेंशन अगर चलता रहे तो हमारे तरफ से all the stops are off, हम हम कुछ भी कर सकते हैं अपना सुरक्षा के लिए। तो ये चेतावनी जो है कि नेटो की ईस्टवर्ड मार्च जो पिछले 20 साल से 30 साल से चल रहा है, 90s के बाद से शुरू हुआ है, तो उसके ऊपर उन्होंने एक फुल स्टॉप लगाने की उनकी कोशिश है, क्योंकि अगर यूक्रेन तक नेटो आ जाता है तो यहाँ से जो शॉर्ट रेंज मिसाइल्स है उसकी दूरी मॉस्को पहुंचने में पाँच से सात मिनट है। उन्होंने कहा कि ये हमारे लिए मंजूर नहीं है, हम भी न्यूक्लियर पावर है, हम भी, हमारे पास भी ताकत है, तो आप हमारे एकदम आ, क्या कहते हैं दरवाजे पर आके बैठ जाओगे तो ये हम मानेंगे नहीं। और ये जो चेतावनी उन्होंने दिया है कि अगर आप इसका बंद नहीं करेंगे, इसके बारे में हमारे साथ एक समझौता नहीं करेंगे, उन्होंने ये भी कहा है मौखिक समझौता बातें तो बहुत हुई है पिछले तीस साल में, सब जितनी बातें आपने की है सब धोखा निकला। और उनके लिए सबूत ज़रूर है कि नेशनल आर्काइव्स की एक ये है, वहाँ पर रिसेंटली काफ़ी डॉक्यूमेंट दस्तावेज निकले हैं जिसपे साफ है कि बार बार रूस को कहा गया है नेटो ईस्टवर्ड नहीं आएगा और लगातार आता गया। और 2007 आठ या 8 में उन्होंने कहा कि हम यूक्रेन और जॉर्जिया को भी नेटो में शामिल करेंगे। तब से ये तनाव रूस के साथ चल रहा है। रूस ने कहा कि बहुत हो गया, अब हमने आपको अल्टीमेटम दिए, दे दिया कि आप इसको अगर सुलह नहीं करेंगे, तब हम अपनी कदम हम खुद कर लेंगे, कैसे हमारी सुरक्षा हमको करनी है। तो ये डायरेक्ट थ्रेट ऑफ war तो नहीं है, पर यह भी है कि जो भी कदम वो उठाएंगे इसका माने क्या है किसी को नहीं मालूम। तो अमेरिका ये चाहता है कि कहना कि अगर अब कुछ कदम ऐसे उठाओगे जो यूक्रेन को क्षति पहुंचाएंगे तो आपको हम स्विफ्ट बैंकिंग सिस्टम से फाइनेंशियल सैंक्शन के सैंक्शन के जरिए निकाल देंगे। हम खुद तो नहीं कह रहे हैं, पर जो जितने और बातें हो रही है उससे साफ है, उन्होंने ये तो मान लिया है कि नेटो में नेटो यहाँ पर सेना भेज के रूस का मुकाबला नहीं कर सकता है, वो ताकत उसके पास नहीं है। रूस की एकदम बॉर्डर के पास है यूक्रेन, नेटो में ना जर्मनी के पास ना फ्रांस के पास इस तरह से कोई सेनाएं मौजूद है, और अमेरिका की सेनाएं भी वहां पर आके लड़ने की क्षमता नहीं रखती। अब देख ही चुके हैं अफगानिस्तान में जब नहीं लड़ पाए, इराक में नहीं लड़ पाए, तो कैसे जाके यूक्रेन में लड़ेंगे रूस के साथ। तो ये बुनियादी तौर पे संभव उनके लिए नहीं है, पर उनको फाइनेंशियल सैंक्शन से रूस को काबू करने का धमकी ये दे रहे हैं।
ये देखने वाली बात होगी कि अभी जिस मुकाम पर है, तीन हफ्ते हो गए हैं इस पूरे डिस्कशन को चलते हुए, हाई लेवल हाई एंड्स पर बैठकें हैं, आगे क्या परिणाम निकलेगा, किस तरफ रूस और अमेरिका बढ़ेंगे और किस तरफ जो यूरोपियन यूनियन के देश हैं वो अपना स्टैंड क्या लेते हैं, इस पर हम आपके साथ मिलकर, तमाम लोगों के साथ मिलकर इस पर अपनी नज़र बनाए रखेंगे, क्योंकि इससे पूरी देश और दुनिया का भविष्य भी टिका हुआ है कि कितना तनाव हो रहा है, किस तरफ आगे बढ़ रहे हैं। अभी तो फिलहाल दोनों ही तरफ से स्टैंड बिल्कुल क्लियर है। जो बैठकें हैं वो भी कोई नतीजा निकाल पाएंगी ऐसा लगता नहीं। रूस की शर्त मानेंगे अमेरिका और नेटो, ऐसा फिलहाल दिखाई तो नहीं दे रहा है। जिस तरह से हमने देखा कि चाहे वह यमन हो, रेड सी और गल्फ ऑफ एडन के चारों तरफ फैला हुआ अरबों रुपए का कारोबार हो, बंदरगाह पर बुरी निगाह हो, या फिर यूक्रेन जो कि प्राकृतिक संपदा से भरपूर है, जिस तरह के खनिज हैं इन तमाम इलाकों में, तेल है, उसने इन इलाकों को पश्चिमी देशों की लालच की निगाह में लगा रखा है। लालच निश्चित तौर पर एक बहुत बुरी बला है, सिर्फ बुरी बला ही नहीं है, युद्धों की मूल वजह है। जिस तरह से हमला अमेरिका सहित तमाम देशों ने इराक, अफगानिस्तान और पूरे इस इलाके को अस्थिर किया है, उसी कड़ी में यमन और यूक्रेन में जो तनाव चल रहा है, जो युद्ध जैसे हालात हो रहे हैं, उन्हें देखा और समझा जाना चाहिए। आखिर जिस तरह से यहाँ के लोग, जो इतनी भीषण प्राकृतिक संपदा है, अरबों रुपए के तेल हैं, उन पर उनका हिस्सा ना होकर भीषण भुखमरी है, गरीबी है, निश्चित तौर पर वहां पर उनका गुस्सा होना और अपने देश पर अपना कब्जा जमाने की चाह होना बहुत स्वाभाविक है। और शायद अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति में जितनी जल्दी ये जो बड़े देश हैं, पश्चिमी दुनिया है जो पूरी दुनिया पर अपना कब्जा जमाना चाहती है, यह समझ ले, शायद वैसे ही राह आसान होगी पूरी दुनिया में अमन की। देखिए, शेयर करिए पड़ताल दुनिया भर की, ताकि दुनिया को सही ढंग से समझने का नजरिया मिले और सच को बेबाकी से हम आपकी मदद से सबके सामने ला सकें। शुक्रिया।